Hello guys, welcome back to our channel. मैं हूं विक्रांत शर्मा। आज मेरे पास है इंडिया का 2024 का बेस्ट RuPay Credit Card. जितना ये Credit Card देखने में यूनिक है because it is transparent, आधा ट्रांसपेरेंट है, उतना ही एक्साइटिंग एंड यूनिक है इसके बेनिफिट्स, क्योंकि ये credit card three in one credit card है और ये आपके UPI payments पे देता है आपको टू परसेंट का cashback. इंडिया में और कोई भी RuPay Credit Card आपके UPI पेमेंट पे आपको टू परसेंट का cashback नहीं देता, इकलौता ये वाला Credit Card देता है। और सबसे खास बात है, ये Credit Card मिलेगा आपको लाइफ टाइम फ्री, यानी कि इसका कोई ज्वाइनिंग फ़ी आपको नहीं देना होगा, ना ही देना होगा कोई एनुअल फ़ी। तो ये कार्ड मैं आपको दिखाऊंगा, इस कार्ड के सारे बेनिफिट्स बताऊंगा और जो भी इस कार्ड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है सारी की सारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Without further delay let's get into the details. Edge CSB Bank RuPay Credit Card एक को ब्रांडेड Credit Card है which is issued by CSB Bank, जो एक स्केड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है। को ब्रांडेड एग्रीमेंट है इनका Europa Neo Marketing Private Limited के साथ, जो कि आप सिर्फ जो जुपिटर ऐप है उसके थ्रू ही इसको अप्लाई कर सकते हैं। जुपिटर ऐप से आप इस कार्ड को अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप इस कार्ड को अप्लाई करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से इस कार्ड को आप अप्लाई कर सकते हैं अगर आप अपने UPI payments पे टू परसेंट cashback चाहते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये Credit Card पास से दिखा देता हूँ कि देखने में कैसा लगता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये जो Credit Card है बहुत ही यूनिकली डिज़ाइन किया गया है क्योंकि ये हाफ ट्रांसपेरेंट है। कार्ड के लेफ्ट अपर कॉर्नर पे आप देख सकते हैं CSB Bank and Edge दोनों का ही ब्रांडिंग दिया गया है एंड EMV chip से निकलते हुए कॉपर वायर्स को आप देख सकते हैं, जो बिल्कुल टाइनी वायर्स जा रहे हैं इसमें से। ये आपको पहले कभी किसी Credit Card में देखने के लिए नहीं मिला, बट अब आपको इसके पीछे की टेक्नोलॉजी समझ आ जाएगी कि एक्चुअली ये जो EMV chip होती है इसकी वायरिंग किस तरीके से की जाती है। और ये फाइनली नीचे को जाती है जहाँ पे आपके Credit Card का कॉन्टैक्टलेस चिप लगा होता है। तो ये जो Credit Card है देखने में बड़ा यूनिक लगता है। ये RuPay Credit Card है, यानी कि हमें रुपे नेटवर्क पे मिलता है, तो इससे हमारे UPI payments जो होते हैं वो करने में हम लोगों को हेल्प मिलती है और टू परसेंट का cashback देता है। तो इससे अच्छा तो UPI पेमेंट के लिए कोई Credit Card नहीं है। एंड जब शॉप पे जाके इस कार्ड से पेमेंट करोगे तो भाई साहब भौकाल भी बनेगा थोड़ा बहुत, क्योंकि कार्ड ही इतना अच्छा है देखने में। अभी तक वही ट्रेडिशनल कार्ड चले आ रहे थे, glossy effect, matte effect, but ये एक ऐसा कार्ड है जो आपको एक यूनिक एक्सपीरियंस देता है फिजिकल कार्ड फॉर्म में। तो मुझे तो कार्ड देखने में काफ़ी अच्छा लगा। आपका क्या मानना है, do mention in the comment section. इस Credit Card पे एज अ वेलकम बेनिफिट आपको टू फिफ्टी रुपीज़ का एक वाउचर मिलता है। आपको अपने Credit Card के इशू होने के बाद इस कार्ड से दो हज़ार रुपये का जब UPI ट्रांजैक्शन कर लेते हैं तो उस पर आपको दो सौ पचास रुपये की वैल्यू का गिफ्ट वाउचर मिले, जिसमें आप अपनी चॉइस का वाउचर चूज़ कर सकते हैं, या तो अमेजोन या फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, जोमेटो या Swiggy. So this credit card on Jupiter provides you a decent cashback on your UPI spends and other spends. इस Credit Card को जुपिटर ने three in one credit card कहा है। ऐसा क्यों कहा है? क्योंकि यहाँ पे आपको तीन कैटेगरी ऐसी मिलती है जिस पे आप स्पेंड करते हैं तो आपको टू परसेंट का cashback मिलेगा, जिन कैटेगरीज को आप स्विच कर सकते हैं। इनमें तीन कैटेगरीज हैं, पहली है शॉपिंग, दूसरी है डाइनिंग एंड तीसरी है ट्रैवल। तो आप इन कैटेगरीज को स्विच कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप सिर्फ शॉपिंग पे स्पेंड करना चाहते हैं, चाहे वो ग्रोसरी है या फिर आप इलेक्ट्रॉनिक्स परचेज़ करना चाहते हैं या फिर किसी फैशन स्टोर पे स्पेंड करना चाहते हैं, चाहे ऑनलाइन या ऑफलाइन, नेशनल, इंटरनेशनल या और जो नेशनल आप पेमेंट्स करेंगे, चाहे आप वो स्वाइप मशीन से इसको स्वाइप करके पेमेंट कर रहे हैं या फिर ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं या फिर यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं, हर तरीके के इन मेथड्स पे आपको टू परसेंट का cashback मिलेगा आपके शॉपिंग्स पे। और मान लीजिए कि आपको शॉपिंग पे स्पेंड नहीं करना तो आप कर सकते हैं अपनी कैटेगरी को स्विच, और स्विच करके आप डाइनिंग या फिर ट्रैवल किसी में भी आप स्विच कर सकते हैं। और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो स्विच करने का ऑप्शन मिलेगा आपको हर तीन महीने पे मिलेगा, यानी कि तीन महीने पे आप अपनी इस कैटेगरी को स्विच कर पाएंगे। अगर आप इस Credit Card से डाइनिंग पे स्पेंड करते हैं, आप चाहे ऑनलाइन कीजिए, ऑफलाइन कीजिए, इंडिया में कीजिए, इंडिया के बाहर कीजिए, और अगर आप यूपीआई से भी पेमेंट करते हैं डाइनिंग पे तो भी उस पर आपको टू परसेंट का cashback मिलेगा। अब चाहे आप मैकडी पे स्पेंड कीजिए ऑनलाइन या ऑफलाइन, या फिर आप स्विगी या जोमेटो पे स्पेंड कीजिए, तो हर जगह आपको ये टू परसेंट का cashback मिलेगा। अब ट्रैवल पे स्पेंड करना है तो ट्रैवल का भी यही कंडीशन है कि आप चाहे ऑनलाइन कीजिए, ऑफलाइन कीजिए, यूपीआई के थ्रू कीजिए, इंडिया में कीजिए, आउट ऑफ इंडिया कीजिए, हर जगह आपके ट्रैवल स्पेंड्स पे आपको टू परसेंट का cashback इस कार्ड से मिलेगा। तो अब इस ट्रैवल कैटेगरी में चाहे आप फ्लाइट्स पे बुक कीजिए, ट्रेन पे बुक कीजिए, होटल बुकिंग कीजिए, एनी ट्रैवल स्पेंड उस पर टू परसेंट का cashback मिलेगा। तो ये जो कैटेगरीज हैं ये तीन तरीके की कैटेगरीज डिज़ाइन की गई है। मान लीजिए कि अभी आपको सिर्फ शॉपिंग पे स्पेंड करना है और बाद में आपका प्लान बनता है कि अब डाइनिंग पे करना है और कुछ टाइम बाद बनता है कि अब तो आपको ट्रैवल करना है तो ट्रैवल पे करना है, तो आप हर तीन महीने पे ये जो कैटेगरी है इसको स्विच कर सकते हैं, यानी कि shopping to travel, travel to dining. और बाकी आपके जो अदर स्पेंड्स होंगे, अगर आपने स्विच किया हुआ है शॉपिंग पे और शॉपिंग पे जो आप स्पेंड कर रहे हो उस पर तो आपको टू परसेंट का cashback मिलेगा। बाकी अदर जो आपके ऑनलाइन, ऑफलाइन और जो भी आप पेमेंट करेंगे इस कार्ड से उस पर आपको ज़ीरो पॉइंट फोर परसेंट का cashback मिलेगा। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि मैक्सिमम जो cashback आप हर महीने सेव कर सकते हैं वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ होगा। तो तीन हज़ार रुपये की जो कैपिंग है ये एक डिसेंट कैपिंग लगाई गई है। अगर आप अपने Credit Card से यूपीआई पेमेंट कर रहे हैं तो उस पर टू परसेंट का cashback तीन हज़ार रुपये तक आपको हर महीने मिलेगा। इस कार्ड पे आपको मैक्सिमम जो क्रेडिट लिमिट मिलती है वो तीन लाख रुपये तक मिलती है, यानी कि आप अगर कार्ड अप्लाई करते हैं, क्योंकि अब ये कार्ड जो है जनरल पब्लिक के लिए इशू होना शुरू हो गया है। पहले तो सिर्फ वेट लिस्ट वालों को मिल रहा था, बट अब आपके ऐप में आपको ऑप्शन मिल जाएगा इस कार्ड को अप्लाई करने का। तो ये जो Credit Card है आपको तीन लाख रुपए की लिमिट तक मिलेगा। जैसा कि मैंने बताया था कि ये credit card life time free आपको मिलेगा, इसका कोई ज्वाइनिंग फ़ी या एनुअल फ़ी नहीं होगा पहले दो लाख कस्टमर्स के लिए सिर्फ। मान लीजिए कि आपका नंबर टू लाख वन है तो आपको फिर इस कार्ड के लिए ज्वाइनिंग फ़ी तो नहीं देना होगा, बट 999 का एनुअल फ़ी लग सकता है। तो जब आप कार्ड अप्लाई कर रहे होंगे तो आपको ध्यान रखना है कि अप्लाई करने के टाइम पे वहाँ पे जब फ़ी शो करेगा तो आप चेक कर लीजिएगा कि आपको वहाँ पे ज़ीरो दिखा रहा है या फिर आप दो लाख के बाद इस कार्ड को अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको एनुअल फ़ी शो कर देगा। जो cashback आप अर्न करते हैं वो यहाँ पे आपको जूल्स के रूप में मिलता है। आपके हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड पे जो टू परसेंट वाली कैटेगरीज हैं इस पे आपको टेन जूल्स मिलेंगे, क्योंकि फाइव जूल्स की वैल्यू एक रुपया होती है तो जब आपको टेन जूल्स मिलते हैं तो यहाँ पे आपको टू रुपीज़ का cashback आपके स्पेंड्स पे मिलता है। तो ऐप में जैसे ही आप अपना कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपके वॉलेट में जूल्स ऐड कर दिए जाते हैं, जिनको आप without paying any extra fee इनको रिडीम कर सकते हैं रियल cashback में। जूल्स को cashback में रिडीम करने के लिए आपके वॉलेट में कम से कम 100 जूल्स होने चाहिए। इस Credit Card पे एज सच कोई एक्सक्लूडेड कैटेगरीज नहीं है जिन पे आपको कोई cashback ना मिले, यानी कि हर स्पेंड पे आपको इस Credit Card पे 0.4% तक का cashback तो मिलेगा ही। और जो स्पेशल कैटेगरीज हैं, अगर आपने स्विच किया हुआ है तो उस पर 2% का cashback मिलेगा। बट आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ पे रेंट पेमेंट्स अगर इस कार्ड से करते हैं तो उस पर आपको 1% का एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ता है, जिसमें जीएसटी भी लगेगा। बाकी और कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है इस कार्ड पे, फिर चाहे आप कहीं भी स्पेंड कीजिए तो 0.4% का cashback तो आपको इस कार्ड पे मिलेगा ही। और मैक्सिमम हर महीने थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक cashback आप इस कार्ड से सेव कर सकते हैं। तो this card is ideal for everyone, क्योंकि लाइफ टाइम फ्री कार्ड है, तो हर स्पेंड के लिए ये कार्ड आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है। अगर आप edge C S B bank RuPay credit card से कोई U P I Q R code scan करके पेमेंट करते हैं, तो अगर आपने जो कैटेगरी है उस पर स्पेंड किया है तो उस पर आपको टेन परसेंट का cashback मिलेगा। यानी कि अगर आपने स्विच किया हुआ है डाइनिंग पे तो डाइनिंग स्पेंड पे आपको टू परसेंट cashback मिलेगा। अगर आपने स्विच किया हुआ है शॉपिंग पे तो शॉपिंग पे आपको टू परसेंट का cashback मिलेगा। अगर आपने ट्रैवल स्विच किया हुआ है तो ट्रैवल पे आपको टू परसेंट का cashback मिलेगा UPI का QR Code स्कैन करने के बाद। और अगर आपने कोई कैटेगरी स्विच नहीं की हुई है और उस पर आप स्पेंड करते हैं UPI के थ्रू, तो वहाँ पे आपको 0.4% का ही cashback मिलेगा सिर्फ। अब आपका स्पेंड बहुत छोटा है या बड़ा, हर जगह चलेगा edge C S B bank RuPay credit card. अब चाहे इससे आप चाय लीजिए या फिर ख़रीद लीजिए रेफ्रिजरेटर, हर चीज़ में काम आएगा ये कार्ड आपके लिए। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप edge C S B bank RuPay credit card को अप्लाई कर सकते हैं। और आपका क्या मानना है इस कार्ड के बारे में, do mention in the comment section. अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.